नमस्कार मैं हूँ अमेद और दोस्तो आज के इस वीडियो हम बात करने वाले हैं टॉप सेवन बैस स्मार्टफोन की जो कि आप खरी सकते हैं 15,000 पर से नीची की प्राइस में इस दिसम्बर मत में तो चलिए अगर आप भी जाना चाते हैं तो बने रहेगा हमारे साथ इस वीडियो में दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूँ कि इस बार की जो लिस्ट है वो तोड़ी सी अलग होने वाली है क्योंकि यहां पर कुछ नए स्मार्टफोन भी लॉंच हुए हैं जिन्नोंने हमारे इस टॉप 7 बैस स्मार्टफोन के लिस्स में जगे बनाई है तो चलिए start करते हैं और जिन भी smartphone को हम बात कर रहे हैं उन सबी के link आपको नीचे discussion मिल जाएंगी तो चलिए start करते हैं दोस्तो number 7 के साथ और दोस्तो number 7 पे 1 नहीं बलकि 2 smartphone आते हैं और ये दोनों ही आते हैं Samsung की तरफ से सबसे पहरा smartphone है Samsung Galaxy M21 2021 Edition जिसका current pricing है लगबग 12,000 रुपए और इस pricing के साब से दोस्तों ये काफी अच्छा device है क्योंकि सबसे पहले तो यहाँ पर जो display quality आपको मिलता है वो no doubt काफी अच्छा है Super AMOLED पैनल यहाँ पर दिया गया है जो किया आता है Full HD Plus Resolution के साथ में इसके अलब दोस्तों अगर मात करते हैं battery की तो यह भी इस phone का key highlight feature है क्योंकि यहाँ पर दिया गया है 6000 mAh का battery और हमारे users में यह दोस्तों डेट से 2 दिन चल जाता है तो हाँ battery का backup भी काफी अच्छा होने वादा है हाला कि charging speed में थोड़ा सा time लगता है क्योंकि यहाँ पर आपको 15 watt का charging support ही देखनी को मिलता है camera की बात करते हैं तो वो भी काफी decent है triple camera में setup दिखनी मिलता है और primary camera है 48 megapixel का इसके लब अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों phone के performance की तो वो भी आपको decent दिखनी हो मिलेगी हाला कि बहुत extreme performance यहाँ से आप expect नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर दिया गया है Exynos का 961 chip set जो की general users के लिए general task के लिए ठीक है लेकिन हाँ अगर आप बहुत heavy performance expect करना जाएंगे तो फिर यहाँ से आप निराश होने वाले हैं तो performance के लिए बहुत अच्छी performance के लिए phone नहीं है लेकिन अगर मैं बात कर रहा हूँ फोन के display quality की camera की या फिर battery की तो यह सच में काफी अच्छे है और यह आता है दोस्तो अमारे लिसमें number 7 पर और दोस्तो इसी position पे जो दूसरा phone है Samsung की दरफ से यह है Samsung Galaxy M32 14,500 रुपए 14,900 रुपए लगबग इसी price में आपको यह phone दिखने को मिल जाता है और अगर मैं बात करता हूँ यहां पे भी display quality की तो यह भी आता है super emerald panel के साथ में तो display quality दोस्तो इसका भी काफी amazing है और यहां पे दोस्तो हमें 90Hz का screening refresh rate भी देखने को मिल जाता है camera की बात करते हैं तो यहां पर camera को और update कर दिया गया है 64 megapixel का primary sensor यहां पे दिया गया है और काफी decent pictures दोस्तों यहां पर आपने देखने को मिल जाती है इसके लगर मैं बात करता हूँ battery की तो वो भी यहां पर आपको 6000 image का देखने को मिलने वाला है अब यहां पर difference क्या है दोस्तों M21 2021 से कि इसका जो performance है वो आपको थोड़ा से better दिखने हो मिलेगा क्योंकि यह आता है Mediatek के Helio G80 chipset के साथ में हाला कि बहुत अगा powerful chipset तो नहीं है लेकिन हाँ Exynos के 96211 chipset से थोड़ा सा better perform करता है और आपके daily task बहुत ही easily complete हो जाएंगे In fact आप यहां पर काफी अच्छी gaming भी कर सकते हैं BGMI को play कर सकते हैं Asphalt 9 को play कर सकते हैं तो overall एक अच्छा device है दोस्तों लगबख 15,000 रुपई की price में और अगर आप Samsung के fan हैं लगबख 12,000 से लेकर 15,000 का budget है आपका तो आप दोनों में से कोई भी phone choose कर सकते हैं नंबर 6 की बात करते हैं दोस्तों तो यहां पर भी दो device हमको देखते हूं मिलते हैं और दोनों ही आते हैं Realme की तरफ से पहला device है दोस्तों Realme की तरफ से Realme Narzo 34G जिसका current pricing है लगबख 13,000 रुपई और अगर आप performance के लिए कोई phone रून रहे हैं इस price में तो यह one of the best phone हैं दोस्तों क्योंकि यह आते हैं MediaDeck के Helio G95 जिपसेट के साथ में अब यह जिपसेट हम काफी सारे devices में already test कर चुके हैं performance यहां पर हमें no doubt काफी अच्छा देखने हो जायेगा छाहे यहां पर हम daily users की बात कर रहे हैं चाहे अं एक्स्टीम performance की बात कर रहे हैं gaming की बात कर रहे हैं सच में यह काफी कमाल का में पर्फोर्मेस देता है इसके रव दोस्तों जो phone का डिस्प्लय है यह भी हमें काफी अ MS का बैटरी है 30W का डार्ट चार्जिंग सपोर्ट आपको दिखने हो मिल जाता है तो फोन प्राइजिंग के साफ से नो डूट काफी अच्छी डील के साथ में आता है दोस्तो जी हाँ यहाँ यहाँ पर में बात कर रहा था रियल्मी नार्जो 34G की और एसी पोजिशन पर जो रियल्मी का दूसरा डिवाइस हमको दिखने हो मिलता है यह है लेटेस्ट लॉंच रियल्मी 8i इसका प्राइजिंग भी लगबग साड़े 13,000 पर आपको दिखने हो मिलेगा अब यहाँ पे क्या डिफरेंस है दोस्तो नार 4D Plus Resolution के साथ में लेकिन यह आपको मिलता है 120Hz के स्कीन रिफ्रेश रेट के साथ तो थोड़ा सा और ज्यादा स्मूथ हो जाएगा और इस बिश्लेगर में बात कर रहा हूं गेमिंग की दोस्तों तो वहां पर इसका पर्फॉर्मेंस और जदा बहतर हो जाता है इसके करते हैं तो 50 Megapixel का primary sensor दिया गया है तो overall आप कह सकते हैं कि थोड़ा से अपग्रेट फीचर के साथ में आपको Realme 8i देखने को मिल रहा है तो आप चूस कर सकते हैं कि आपको Narzo 34G की तरफ जाना चाहिए या फिर Realme 8i की तरफ लगबख सेम प्राइज में दोनों ही फोन अव सुन्यार रुपाय स्टार्टिंग प्राइज है अब इस फोन में कुछ ऐसी चीज़े दी गई हैं जो कि मोटो ने हमें पहले नहीं दी है इनफेक्ट अगर मैं बात करता हूं 15 और पर से नीचे की प्राइज में तो कुछी फोस में ये अवेलेबल है तो सबसे बहुत तो हां सबसे बड़की हाइलेट फीचर इस जवाइस का सूपर एमलेट पैनल है और डिस्प्ले को रिटिक हैर आप यहां पे देखी सकते हैं इसके अलाब अगर मैं बात करता हूं दोस्तों के परफॉर्मेंस की तो ये भी ओके साथा ओके सा मतलब अगर इस प्राइस की दूस परफॉर्मेंस थोड़ सा और बैटर हो जाता है और इसलिए मैंने कहा कि सूपर एमलेट पैनल के साथ में आपको M32 या फिर M21 2021 से भी बैटर परफॉर्मेंस यहां पर मिलने वाला है कैमरा की बात करते हैं तो डिसेंट पिक्चर आपको यहां पर देखने हो लेंगी कुछ कैमरा इमेजेस आप यहां पर चेक कर सकते हैं इसके लब दोस्तो 5000 एमेज का बैटरी 20 वाट का डार्ट चार्जिंग सपोर्ट यह सारी चीज़ें यहां पर दी गई है तो ओवरल दोस्तों एक बहुत अच्छा उप्शन है मोटो की तरफ से मोटो G31 जो किया आता है हमारे इसमें नंबर 5 पर नंबर 4 पर भी दोफोंस को मैं रखना चाऊंगा एक आता है रियलमी की तरफ से और दूसरा है पोको की तरफ से यहां पर बात कर रहा हुँ इसके लाव दोनों ही फोर्स में 48 Mbps प्राइमरी सेंसर है, यहाँ पे दोनों ही फोर्स आपको 90 एर्स के स्किन डिफरेश रेट की साथ में दिखने हो लेंगे, एक IPS पैनल है, जहाँ पर आपको फुल एचली प्लस का रेजोलुशन देखनी को मिल जाते हैं, बैटरी दोनों ही फोर्स में 5000 एमेज का जोकि सबोर्ट करते हैं 18 वाट का फास चार्जिंग, तो अगर आपके 5G फोर्स डूण रहे हैं 15,000 पर से नीचे के प्राइस में, तो आप दोनों में से कोई भी फोर्स चूज कर सकते हैं, यहाँ पर हम बात कर रहा था Realme 85G और Poco M3 Pro 5G की, बात करते हैं दोस्तो नंबर 3 की तो ये भी आता है मोटो की तरफ से, वैसे अब देखना ये इंटरस्टिंग हो गया है कि मोटो भी 15,000 पर से नीचे के प्राइस में अच्छे फोर्स दे रहा है, और यहाँ पर इस बार एक नहीं बल्कि दो उप्शन हमको दिखाई देते हैं, पहले हम बात कर रहे थे मोटो G31 की और अब यहाँ पर हम बात कर रहा हूँ मोटो G40 Fusion की, जिसका प्राइस है दोस्तों लगबग 14,500 पर और एक बहुत अच्छा उप्शन है दोस्तों इस प्राइस में, क्योंकि सबसे बहले तो यहाँ पर आपको मिलता है एक बड़ा सा डिस्प्ले 6.8 इंचिस का, हाला कि यह IPS पैनल है, लेकिन यह आता है 120Hz के स्क्रीन रफ्रेश रेट के साथ में, तो इस प्राइस के साब से तो आपको काफी अच्छा लगने वाला है और 120Hz का स्क्रीन रफ्रेश रेट है तो एक और एडवांटेज यहाँ पर एड़ हो जाता है इसके अलवागर में बात करता हूं कैमरा की दोस्तों 64MP का प्राइमरे सेंसर काफी decent images आपको यहाँ पर दे तो फोन का डिजाइन में थोड़ा से compromise यहाँ पर आपको देखनी हो मिल जाएगा चाहे है फिर हम वेट की बात कर रहे हैं डैमेश की बात कर रहे हैं लेकिन इसके अलवा जो बाकी सारे feature हैं दोस्तों वो आपको no doubt काफी अच्छे देखनी हो मिलने वाले हैं तो आप अपन का difference देखनी को मिलने वाला है यहां पर मैं बात कर रहा हूं Realme 8 4G वाले वेरेंट की और दूसरा डिवाइस है Redmi Note 10S जो कि आपको मिलता है लगबग 15,000 रुपर की प्राइजिंग में और यहां पर मैं बात कर रहा हूं Realme 8 4G की तो यह आपको मिलता है 15,000 रुपर की प्राइ पर्फॉर्मेंस की तो MediaTek का Helio G95 जिपसाइड आपको दोनों ही फोस पर देखनी को मिलेगा पर्फॉर्मेंस कहरा हम बहुत बात टेस्ट कर चुके हैं काफी अच्छा का सा पर्फॉर्मेंस आपको यहां पर देखनी को मिल जाता है यहां पर अगर बात करता हूं दोनों ही फोस के डिस्प्ले की तो Super AMOLED पैनल के साथ मैं आपको यह दोनों ही फोस देखनी हो मिलते हैं तो दिस्प्ले क्वालिटी नो डाउट यहां पर दोनों ही फोस का काफी अच्छा होने वाला है इसके लब अगर मैं बात करता हूं दोनों ही फोस के कैमरा की तो यहां पर आप Ui आपको 12 देखने हो मिलता है Redmi Note 10S में बैटरी दोनों ही फोस का 5000 एमेच का है दोनों ही फोस में आपको Fast Charging का Support देखने हो मिल जाएगा 30W का Dark Charging Realme 8 4G में और 33W का Charging आपको देखने हो मिलता है Redmi Note 10S में तो आपने देखा काफी अद तक सिमिलर हैं दोनों ही फोस हाला कि कु देखने को मिल जाते हैं तो हां बहुत भी माइनर से दिफरेंस हैं लेकिन काफी हत तक दोनों ही फोस सिमलर को देखने हो मिल रहे हैं तो अब आप दोस्तों कर सकते हैं कि आपको Realme की तरफ जाना चाहिए या फिर Redmi की तरफ दोनों ही फोस मेरे सबसे काफी अच्छे हैं और इसलिए आते हैं हमारे लिस में नंबर दो पर और दोस्तों फाइनली अब बाद आती है नंबर वन की यह एक लेटेस्ट लाउंच जो गयाता है रेडमी की तरफ से जी हां यहां यहां पर बात कर रहा हूं रेडमी के लेटेस्ट लाउंच रेडमी नोट 11T 5G की जिसका पनराजा 999 रुपए जहां पर आपको मिलता है 6GB RAM के साथ में 14GB स्टोरेज अब दोस्तों इस फोन के नंबर वन होने के दो सबसे बड़े दीजन है एक तो यह 5G फोन है तो अगर आप फ्यूचर एड़ी फोन खरिए दे चाते हैं करें दो डाई साल तीन साल फोन को ची नह जानते हैं बहुत ही पाउरफुल चिपसाइट है पहले यही चिपसाइट हमें लगबख 17-18,000 रुपी प्राइज में मिल रहा था लेकिन नोट 11T 5G में में यह लगबख 15,000 रुपी की प्राइज में मिल रहा है तो फोन का परफॉन का परफॉरमेस काफी अच्छा होने व फोन का डिजाइन अच्छा है तो यह सारी चीचे तो बैलेंस है लेकिन अगर मैं बात करता हूं सबसे बड़े की है लेट वीचर की तो 5G और फोन का परफॉरमेस तो 15,000 रुपी की प्राइस के हिसाब से यह आता है दुस्तों हमारे लिसमें नमबर बन पर तो कुलमलाकर यह थे टॉप 7 बैस स्मार्टफोन अब यह लिस्स आपको कैसे लगी आप नीचे कमेंट सेक्शिम में बता सकते हैं या फिर अगर आप चाहते हैं इसमें कुछ चेंजिस हो आपकी प्राइटी या फिर यूजिस के अकौर्डिंग यहां पर कुछ आप चेंजिस करना चाहत हैं तो वो भी आप हमें नीचे कमेंट सेक्शिम में बता सकते हैं चले दूस्तों बस यही था आज कि इस वीडियो में मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आए वह वाइस वीडियो को लाइक और शेकरना मत बुलिएगा अगर आप चाहते हैं ऐसे और वीडियो इस वीडियो में तब तक के लिए आपके दिन चुब रहें और आज का वीडियो देखने लिए बहुत बुदर्यवाद